JAI HIND🇮🇳 दोस्तों, मेरा नाम है DHARAMBIR SINGH और आज फिर से एक बार STUDY WALE BABA YouTube channel पे मैं आपके सामने लेकर आ गया हूँ CLASS 9th का चैप्टर, बायो का चैप्टर है ये हमारा fundamental unit of life, जिसके अंदर आज हम लोग चालू करते हैं इस चैप्टर को। और शुरू में हम लोग discovery of cell के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए चालू करते हैं discovery of cell. जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं discovery of cell आप लोगों ने 8th क्लास के अंदर भी पढ़ा होगा। It is discovered by Robert Hooke. किसने सबसे पहले cell की discovery करने वाले जो थे वो थे रॉबर्ट हुक, जो कि एक इंग्लिश साइंटिस्ट थे। ठीक है, जो कि एक इंग्लिश साइंटिस्ट थे। 1665 में इन्होंने cell टर्म दिया, cell टर्म को कॉइन किया, इन्होंने cell के बारे में बताया और इन्होंने ये बताया कि cell ही जो होता है वो होता है हमारा fundamental structural and functional unit of living organism. मतलब किसी भी तरह के लिविंग ऑर्गेनिज्म का structural and functional unit cell ही होता है। हम सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म इसी cell से मिलके बने हुए हैं। ठीक है, तो और ये इन्होंने जो चीज प्रूफ की थी, ये इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट के बेस पे प्रूफ किया था, जिसके अंदर इन्होंने क्या लिया था दोस्तों, मैं आपको एक बार याद दिला देता हूं फिर से। एक्सपेरिमेंट के अंदर इन्होंने, अ, किसी ट्री का बार्क वाला हिस्सा लिया था। क्या लिया था? किसी ट्री का बार्क वाला हिस्सा लिया था इन्होंने, और उस ट्री के बार्क से एक स्लाइस निकाला था और उस स्लाइस को पहले फिर स्टेन किया और स्टेन करने के बाद अपना सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप, अपना सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप के अंडर में देखा। ठीक है, अपने सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप के अंडर में इन्होंने देखा तो इन्होंने क्या पाया, based on the observation of thin slice of cork after staining he saw honeycomb like structure. उन्हें एक तरह के हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखने लगा। ठीक है, हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखा उन्हें और इसी को उन्होंने, अ, क्या कहते हैं, लिटिल कंपार्टमेंट्स या फिर लिटिल रूम्स नाम दिया, जो कि लैटिन में cell का मतलब होता है। cell एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब लिटिल कंपार्टमेंट्स या लिटिल रूम होता है। तो उन्होंने, अ, सबसे पहले, अ, बार्क of द ट्री पे, अ, सर्च किया था और उन्होंने ये सारी चीजें अपनी पब्लिश की हुई एक किताब में पब्लिश की थी, जो कि बुक पब्लिश हुई थी 1665 में, जिसका नाम था माइक्रोग्राफिया। क्या नाम था इसका? माइक्रोग्राफिया बुक के अंदर इन्होंने पब्लिश किया था। तो दोस्तों जैसे कि हम आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो कि हमारे काम आने वाली है। फर्स्ट cell discovery Robert Hooke ने की थी, पर अगर कोई आपसे पूछे कि फर्स्ट लिविंग cell discovery किसने की थी, वो किया था एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक। ठीक है, ए वी ल्यूवेनहॉक ने की थी फर्स्ट लिविंग cell की discovery. ठीक है, अब इन्होंने बार्क of द ट्री पे किया था, तो हम लोग जानते हैं कि ट्री की बार्क, जो ट्री का जो छाल होता है, पेड़ों की जो छाल होती है वो, अ, डेड cell से बनी हुई होती है, इस वजह से हम उसे लिविंग cell discovery नहीं कह सकते। तो फर्स्ट लिविंग cell discovery जो थी वो ल्यूवेनहॉक ने की थी। ठीक है, और फर्स्ट न्यूक्लियस की discovery की थी रॉबर्ट ब्राउन ने, और फर्स्ट प्रोटोप्लाज्म जिसको कहते हैं लिविंग टिश्यू फ्लूइड, जीता जागता टिश्यू फ्लूइड प्रोटोप्लाज्म जिसे कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म की discovery की थी पुरकिंजे ने। किसने? पुरकिंजे ने। और cell थ्योरी बताई थी श्लीडन एंड श्वान ने। अगर आपको cell थ्योरी याद नहीं आ रही है तो मैं आपको बता दूं cell थ्योरी के अंदर क्या था।
Cell थ्योरी के अंदर दोस्तों ये था कि जैसे कि उसके अंदर बताया हुआ था कि cell बनता कैसे है, किससे बनता है, किससे नहीं बनता। श्लीडन और श्वान ने अपनी अपनी थ्योरीज दी थी और उन्होंने बताया था कि cell जो होते हैं प्री एग्जिस्टिंग cell से मिलके बनते हैं, ठीक है। और मॉडिफाइड cell थ्योरी दी थी रुडोल्फ विर्चो ने। कहीं ना कहीं इनकी cell थ्योरी में कुछ ना कुछ कमी आ गई थी, तो मॉडिफाइड cell थ्योरी दी गई थी किसकी तरफ से, रुडोल्फ विर्चो ने। इन्होंने एक थ्योरी दी थी जिसको कहते हैं ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, ठीक है। ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला का मतलब ये होता है कि all the cells arise from pre existing cells. All the omnis cellula e cellula का मतलब होता है all the cells arise from pre existing, pre existing cells, ठीक है। सारे के सारे जो सेल्स हैं वो प्री एग्जिस्टिंग सेल्स से अराइव्ड है, ठीक है। तो यही ओमनिस सेलुला ई सेलुला कहता है और ये रुडोल्फ विर्चो ने कहा था कि पुराने सेल्स से ही नए सेल्स बनेंगे, नए सेल्स से फिर और सेल्स बनेंगे और उन नए सेल्स से और सेल्स बनेंगे। तो ये थी discovery of the cell और introduction वाला पार्ट। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों की सेल्स होते क्या हैं, on the basis of their number cells कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है जरा देखिएगा। नंबर के बेसिस पे सेल्स तीन पार्ट पे डिवाइडेड हैं, unicellular, acellular and multicellular, ठीक है। यूनिसेलुलर, यूनी मतलब सिंगल या सोलो, ठीक है। ए सेलुलर मतलब नॉट, मतलब कोई भी cell नहीं है, और मल्टी मतलब मैनी, कई सारे cell वाले ऑर्गेनिजम्स। यूनिसेलुलर जैसे कि आप जानते हैं बैक्टीरियाज वगैरह आप इसके अंदर ले सकते हैं। ए सेलुलर की बात करें वायरस, वायरस के अंदर वायरस बॉडी में कोई cell नहीं होती। मल्टी सेलुलर की बात करें अगर आप प्लांट्स ले लीजिए, एनिमल्स ले लीजिए या कोई भी बड़ा ऑर्गेनिज्म ले लीजिए, वो इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब cells on the basis of their nucleus, nucleus के हिसाब से जरा देखिए सेल्स दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स और एक होते हैं यूकैरियोटिक सेल्स। क्या होते हैं, एक प्रोकैरियोटिक और एक यूकैरियोटिक। जैसा कि हमने पढ़ा है, प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव, प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव या पुराना, ठीक है, प्रिमिटिव या फिर आप कह सकते हैं पुराना। और कैरियो वर्ड आता है, कैरियो लैटिन या ग्रीक वर्ड है, कैरियो वर्ड आता है न्यूक्लियस के लिए। किसके लिए? न्यूक्लियस के लिए। कैरियो वर्ड न्यूक्लियस के लिए आता है। तो ऐसे सेल्स जिनमें न्यूक्लियस पुराना है या प्रिमिटिव है उसको कहते हैं प्रोकैरियोटिक। और यू का मतलब होता है ट्रू या फिर आप कह सकते हैं एडवांस्ड, ट्रू या एडवांस्ड। और फिर से कैरियो का मतलब क्या हो जाएगा? न्यूक्लियस। तो मतलब ऐसे cell जिनके अंदर न्यूक्लियस ट्रू है, एडवांस्ड है या पूरी तरह से मॉडिफाइड है, उसको यूकैरियोटिक सेल्स कहते हैं। तो दोस्तों अब जरा हम इनको डिफरेंशिएट करते हैं धीरे धीरे करके इन पांच, पांचों छह पॉइंट्स के हिसाब से। साइज के हिसाब से दोस्तों जब हम इन्हें डिफरेंशिएट करते हैं तो साइज के हिसाब से हम देखते हैं इसका डायमीटर, जो कि आप ये कह सकते हैं इनका साइज जनरली होता है छोटा ही होता है, स्मॉल साइज होता है इनका। आप कह सकते हैं वन से टेन मिलीमीटर तक इनका साइज होता है, ठीक है। और अगर यूकैरियोटिक सेल्स की बात करें तो इनका साइज होता है करीब 5 से 100 मिलीमीटर तक, ठीक है, 5 से 100 मिलीमीटर तक इनका साइज होता है। न्यूक्लियस की बात की जाए दोस्तों प्रोकैरियोटिक cell में तो न्यूक्लियस या तो आइदर एब्सेंट, या तो नहीं होगा, आइदर एब्सेंट, या फिर अगर होगा तो प्रिमिटिव, आइदर एब्सेंट और इफ प्रेजेंट देन प्रिमिटिव, ठीक है, या तो नहीं होगा या फिर होगा तो बहुत ही ज्यादा प्रिमिटिव होगा, ठीक है। और इसके अलावा हम लोग यूकैरियोटिक cell की बात करें दोस्तों तो यूकैरियोटिक cell के अंदर न्यूक्लियस होगा, बिल्कुल न्यूक्लियस प्रेजेंट, और न्यूक्लियस खाली प्रेजेंट ही नहीं होगा बल्कि न्यूक्लियस एडवांस्ड भी होगा, और खाली यही बात नहीं है, एडवांस होने के साथ न्यूक्लियस मेम्ब्रेन बाउंड भी होगा, ठीक है। मेम्ब्रेन बाउंड का मतलब ये है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ मेम्ब्रेन की कवरिंग होगी और इसके अंदर कवरिंग नहीं होती, ठीक है, membrane absent, membrane absent, membrane absent, okay. Chromosomes की बात करें दोस्तों, क्रोमोसोम्स प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर आप ये कह सकते हैं सिंगल क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है। कितना होता है? सिंगल क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है। दोस्तों जिनको नहीं मालूम है उनको मैं बता दूं, क्रोमोसोम वो unit है जो कि, अ, जीन्स कैरी करता है और जीन्स वो unit है जो कि अपने हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन को कैरी करता है फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग। हम जानते हैं कि हमारे अंदर बहुत सारे कैरेक्टर्स हमारे पेरेंट्स से मिलते जुलते रहते हैं, तो इस वजह से वो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में कैरेक्टर्स जो आते हैं वो क्रोमोसोम के ऊपर जो जीन्स एसोसिएटेड होते हैं उनके थ्रू आते हैं। तो दोस्तों यूकैरियोटिक cell की अगर हम बात करें तो इसके अंदर मोर देन वन क्रोमोसोम होगा, ठीक है, मोर देन वन क्रोमोसोम इसके अंदर होगा, ठीक है। अब न्यूक्लियोलस की बात करें अगर हम दोस्तों, न्यूक्लियोलस क्या है पहले तो समझ लीजिए। न्यूक्लियोलस वो फ्लूइड है जो कि न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, जिसके अंदर क्रोमोसोम और जीन्स होते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियोलस, अब जब प्रोकैरियोटिक में न्यूक्लियस ही नहीं है तो न्यूक्लियोलस तो कैसे होगा, तो न्यूक्लियोलस भी आप कह सकते हैं इसके अंदर एब्सेंट होता है, ठीक है, न्यूक्लियोलस नहीं होता इसके अंदर। और जहां तक यूकैरियोटिक की बात की जाए, न्यूक्लियोलस इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है, न्यूक्लियोलस इसके अंदर प्रेजेंट होता है। Cell ऑर्गेनेल्स पे आ जाइए दोस्तों। Cell ऑर्गेनेल्स क्या चीज है? Cell ऑर्गेनेल्स मतलब सेल्स के ऑर्गन, मतलब जो भी सेल्स के अंदर जो पार्ट्स हैं वो यूकैरियोट्स में या प्रोकैरियोट्स में होते हैं कि नहीं होते। प्रोकैरियोट्स में Cell ऑर्गेनेल्स होते तो हैं लेकिन वो मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते, नहीं होते, ठीक है, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते। Membrane bound cell organelles, cell organelles are not found, ठीक है। मेम्ब्रेन बाउंड Cell ऑर्गेनेल्स इनके अंदर नहीं होते, इनके अंदर मेम्ब्रेन बाउंड Cell ऑर्गेनेल्स होते हैं। तो आप कह सकते हैं membrane bound cell organelles <clears throat> are found, ठीक है। मेम्ब्रेन बाउंड cell ऑर्गेनेल्स इनके अंदर होते हैं। अब दोस्तों cell डिवीजन पे आ जाते हैं। cell डिवीजन क्या चीज है? cell डिवीजन का मतलब ये है कि किस तरीके से डिवाइड करके रिप्रोडक्शन करते हैं। आप ये कह सकते हैं दोस्तों कि प्रोकैरियोटिक के अंदर cell डिवीजन होगा तो, लेकिन या तो वो फिजन के द्वारा होगा, फिजन का मतलब होता है टूटना, डिवाइड, या फिर बडिंग के द्वारा होगा, ठीक है। बडिंग का मतलब होता है बड का फॉर्मेशन और फिर वो बॉडी से अटैच, बॉडी से डिटैच होकर अलग हो जाता है, ठीक है। और जहाँ तक बात की जाए यूकैरियोटिक के अंदर, तो दोस्तों हम जानते हैं यूकैरियोटिक के अंदर जो cell डिवीजन होता है वो या तो होगा माइटोसिस के थ्रू या फिर होगा वो मियोसिस के थ्रू। क्या? माइटोसिस के थ्रू और मियोसिस के थ्रू। तो जिनको नहीं मालूम है माइटोसिस क्या है, मियोसिस क्या है, ये एक cell डिवीजन के types हैं दोस्तों जो कि हायर ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। ये हम आगे चल के इसी चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। एग्जाम्पल्स देख लीजिए दोस्तों। प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोट्स इतने ज्यादा जब सिंपलर ऑर्गेनिजम्स है तो इसके अंदर सिंपलर एग्जाम्पल्स ही आएँगे सारे के सारे। आप कह सकते हैं आर्की बैक्टीरियाज इसके अंदर आएगा, आर्की बैक्टीरियाज या नॉर्मल जो भी बैक्टीरियाज हैं, बैक्टीरियाज के जो भी types हैं वो इसके अंदर आ जाएँगे। और यूकैरियोटिक की जहां तक बात की जाए तो हम सब जानते हैं इसके अंदर आप, अ, यूकैरियोटिक्स के अंदर सारे के सारे आप प्लांट्स ले लीजिए, एनिमल्स ले लीजिए, या फिर हायर एनिमल्स ले लीजिए या हायर प्लांट्स ले लीजिए। और प्रोकैरियोटिक के अंदर आप ब्लू ग्रीन एल्गी बीजीए ले लीजिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोग इसके अंदर ले सकते हैं। तो ये आपके डिफरेंसेस प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोटिक्स के बीच में और यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर और ए सेलुलर के बीच में। तो ये चीज थी जो कि हम लोगों ने इस आज इस चैप्टर के introduction के बारे में पढ़ा है। तो आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा, इसके नोट्स मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और इस पूरे चैप्टर के नोट्स प्लस HOTS क्वेश्चंस और प्लस, प्लस एक्सरसाइजेज और रिवीजन नोट्स और कॉन्सेप्ट मैप भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, तो आप बेशक उसको देखिएगा और देख के सीखिएगा। और अगर कोई भी आपको दिक्कत या डाउट होती है तो मैंने अपने कॉन्टैक्ट नंबर भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो आप प्लीज़ उसको देखिएगा और सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, कमेंट कीजिएगा। थैंक यू, JAI HIND🇮🇳।